Hello everyone, this is me, Sabia here and Mark Kya Relay-Kya एक और reading जो कि होगी उन लोगों के लिए जिनको कभी कभी doubt होता है अपने person के उपर आपको लगता है कि पता नहीं है person trustable है या नहीं है, trustworthy है या नहीं है तो ये reading चेक कर सकते हो, इसमें हम जानने के कोशिश करेंगे कि जो कि specific someone है आपके mind में right now, जिसके साथ आप relationship में हो, या फिर relationship बनाना चाह रहे हो लेकिन आपको समझ नहीं आ रहा कि क्या आप इस इंसान के पर trust कर सकते हो या नहीं तो ये reading चेक कर सकते हो, इस चेक में हम ये भी जानेंगे, साथ में आपके लिए Oracle guidance भी add करेंगे, so stay tuned और reading चुर करने से पहले remind करवादूं कि ये एक general reading है, सब के साथ match कर भी सकती है और नहीं भी, so जो बाते, जो messages match करते हैं, उन messages को pick करो और बाकी सब को छोड़तो, अगर आप personal readings चाहते हो, people से easy business payment कर सकते हो सर्फ तर भी reach out करो, ताके आपका भी down list नहीं हो और मेरा भी, so let's see के क्या आप इस specific someone के उपर trust कर सकते हो, हा या ना Ace of Wands, 3 of Cups, 7 of Swords, underneath the deck, we do have four of pentacles, let me take a clarifier क्या आप इंपे trust कर सकते हो मुझे लगता है कि, to be honest, यह person आपसे कुछ तो चुपा रहा है, यह person आपसे कुछ चुपा रहा है, कुछ आपको reveal नहीं कर रहा four of pentacles का card है, underneath the deck, और मुझे लगता है कि आपका relationship शुरू में बहुत जबदस रहा होगा, बहुत ज़्यादा fulfilling रहा होगा, लेकिन जहाँ पर relationship आगे ले जाने की बात आई, वहाँ पर चीज़ें खराब होगी, to be honest, connection में growth की potential बहुत ज़्यादा है, लेकिन कुछ ऐसा है कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आप से चुपा रहे हैं right now, जिसकी वज़ा से आप इनके पर fully trust नहीं कर सकते हो, no doubt, मुझे नहीं लगता कि ये कोई ऐसी चीज़ चुपा रहे हैं जहाँ पर, you know, third party का involvement है, या कुछ इस्टरा की situation है, it's more like something to do with themselves, इनकी family से related को issue हो सकता है, इन इस person के साब आपका connection अच्छा चल सकता है, आप इस पर trust कर सकते हो, लेकिन it's something जो कि, you know, मुझे ऐसा रगए कि ये क्यों ऐसी चीज़ चुपा रहे हैं जिससे अगर देखा जाए, तो आपका तालुक वास्ता ऐस नहीं होगा, लेकिन, क्योंकि परसन चुपा रहा है ये च आप से चुपाते हैं, वो सकता है, फामिली इंकी अच्छी नहीं हो, या फामिली में मसले मसाइल हो रहे हो, जो आपको रिवील नहीं करते हैं, दूसरा ये भी हो सकता है कि, कुछ ऐसी चीज़े हैं, जो जो राइट नहीं, उनको लगता है कि, दे डूंट फिल सेफ और आ या नहीं, let's find out, क्या ये परसन ट्रॉस्ट वर्दी है, हाँ या ना, क्या ये परसन ट्रॉस्ट वर्दी है, हाँ या ना, क्योंके कुछ तो ये डेफिनिटी चुपा रहा है परसन, मुझे लगता है कि, ये परसन आप से किसी भी ऐसी चीज़े के बारे में जूट नहीं ब मुझे लगता है कि जो भी इसकी मामले हैं, ये परसनल फिर से कनेक्टे हैं या परसनल किसी इशू से कनेक्टे हैं, like I said earlier, मुझे लगता है कि परसन डेफिनिटी सक्सेफुल है, ग्रांडड़ है, और ऐसी कोई चीज़ नहीं है, जो ये, it's like, परसन की लाइफ शायद इस an open book, लेकिन इसके अपनी personal internal जो feeling है, conflicts है, वो nobody knows, और मुझे लगता कि परसन ऐसा है कि जो open up करता है, आप अपने से कुछ लगों के लिए परसन की बाल काफी light होंगे, या, you know, as in like, you know, हो सकता है कि slightly bald हो आपका person, या फिर बहुत कम बाल हो, अगर, especially अगर लड़की है, तो obvious बाल नहीं होगी, बट मुझे लगता है कि काफी light बाल होंगे उसके, अगर feminine energy भी है, बट मुझे लगता है कि कुछ लोगों के लिए person हो सकता है कि देखने में financial बहुत stable लगता हो, लेकिन deep down financial crisis का deal कर रहा है, ये भी possibility है, जो कि वो आप से चुपा रहा है, so कुछ ऐसा है ज job से connected हो सकता है कि एक lack feel होता है, इनको stability नहीं फील होती है, जिसकी वैसे शायद आपका relationship influence होता है in a negative way, especially अगर हम बात करें, ये जो person है जिसके साथ आप deal कर रहे हो, ये person हो सकता है कि आपको देखने में लगता है कि वाव, like you know, they have a luxurious life, ये बड़ा जबरदस कुछ scene चल रहा हो, सारा कुछ जबरदस लगता हो, लेकिन हो सकता है कि इसका खुद का control अपने decisions पे, अपनी life पे as such नहीं है, जिसके वज़ा से ये commitment से भागता होगा, क्योंकि ये stand नहीं ले सकता, अपने लिए आपके लिए family के सामने, वो भी एक reason है जो कि एक connection से अपने आपको दूर कर हो, loving way, you know, relationship के point of view से आप trust कर सकते हैं, या आपको जूट नहीं बोलेगा, love life को लेगा है, ये आपको दोका नहीं देगा, उस हिसाब से अगर हम देखें ते person trustable है, कहीं नहीं आपको divinely भी इस इंसान की तरफ एक लगेगा कि सच्चाई, you know, जो है, आप, you know, ये person सच बोल कर रहा है कि person जो है कहीं नहीं struggle कर रहा है, hardship डील कर रहा है, लेकिन, या financial reasons की वजा से, आप ऐसे कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि religion को लेकर भी इसके कोई, you know, जैसे होता ना कि, ऐसे भी कोई चीज ने आपसे चुपा ही हो सकती है, religion का reference type का भी कुछ हो सकता है कुछ लो नहीं कर रहा, ultimately चीज़ें रिवील हो जाएंगी, और, मुझे लगता है कि person के ओपर आप financially कभी rely नहीं कर सकोगे, emotionally तो trust कर सकते हो, लेकिन financially आप इसके ओपर rely नहीं कर सकते हो, लेकिन financially आप इसके ओपर rely नहीं कर सकते हैं कि ये unstable है खुद भी और अपने finances को लेकर ये person happy नह तो मुझे लग रहा है कि struggle कर रहा है, कुछ financial decisions को लेकर हो सकता है, हो सकता है कि financially stable हो, लेकिन इसके अपने जो goals है, अपने जो career है, जो अचीव करना चाहता है, वो अचीव नहीं कर पा रहा हो, उसकी वज़े से बहाँ जादा स्ट्रेस लेता है आपका person, और अगर ऐसी situation है, तो भी मुझे लगता है कि आने विले time में situation बहतर हो जाएगी, और फिर ये person शायद इस relationship को लेकर भी open up हो जाए, हो सकता है कि independent भी हो जाए, और आपके लिए relationship के लिए stand भी ले सके, So, currently मुझे लग रहा है कि finances को लेकर या फिर inner struggle को लेकर कोई issues है इस इस इंसान को, but when it comes to you and them, मुझे नहीं लगता कि उसमें कोई as such issue है इस इस इंसान को, जैसे ही इसके ये मामलात सुधर जाएंगे, या, you know, work out हो जाएंगे, या, इसको लगेगा कि हाँ, अब मैं जो है, इक stable position पे हूँ, तो आप इसके ओपर emotionally भी, you know, financially भी rely कर सकोगे, but at the same time, फिल हाँ, मुझे लगता है कि इस person को नहीं लगता कि financially इतना strong, stable है, independent है, कि अपने लिए या आपके लिए stand ले सके, जिसकी वज़ा से person upset है, और ये चीज़ें को आपसे reveal नहीं करता, आपसे share नहीं करता, आप मैंसे majority लोगों के लिए person जो है, अपनी career life को लेकर बहाँ ज़दा अपसट है, कहीं नहीं उसको अपनी, जिससे होता है, self worth, वो भी बहाँ, उसकी self esteem है, वो काफी low है, अपने आपको लेकर, अपने career को लेकर, तो मुझे लगता है कि सारी चीज़ें मिल मिलाकर आपके person को थोड़ा insecure करती है, जिसकी वज़ाँ से शायद वो वैसे तो सही रहेंगे आपके साथ, लेकिन insecurities की वज़ा से, काम की वज़ा से, अपनी चीज़ों की work out ना करने की वज़ा से, they are gonna suffer a lot, लेकिन once they are done, जब वो अपने achieve कर लेंगे, अपने targets को, अपने goals को, तो मुझे लगता है कि ये रिष्टे को लेकर, आगे ले जाने को लेकर, या family को मनाने को लेकर, हर चीज़ में ये relationship को work out करने की position में आ जाएंगे, so मुझे लगता है कि आप इस इंसान के पर trust कर सकते हो, कुछ ऐसा है जो चुपा रहे हैं, कुछ ऐसा है जो बता नहीं रहें, लेकिन it's something to do with their personal affair with their work, और उनका काम, और उनकी family, उनकी ऐसी situation जहां पर वो stable नहीं फिल कर रहे है, emotionally भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए, कुछ लोगों के लिए, लेकिन other than that, मुझे लगता है कि जब तक ये situation सही नहीं होती है, आप इसके उपर जादा fully trust नहीं कर सकते हो, क्योंकि अगर आप fully trust करोगे, तो you are gonna feel like, आपको इस relationship में masculinity का अंदाजा होगा, या feeling आएगी आपको, चाहे आप female भी हो, तो आपको लगेगा कि ये person बहुत ज़दा weak है, सो मुझे लगता है कि इसको थोड़ा mature up होने में time लगेगा, ये अपने, you know, अपनी strength जो है, अपने career से achieve करेगा, जाहे ये female है, ये masculine है, मुझे लगता है कि this person really feels bad or low about themself, क्यूंकि इनको अपनी financial security के ओपर काम करना है right now, जैसे है ये इसके अपनी grip हासिल कर लेंगे, तो ये अपने, you know, अपने way of being में बहुत confident हो जाएंगे, बहुत positive हो जाएंगे, इस इस इसनान को, इस relationship को लेकर better up करने में, अपने career path को improve करने में, जिससे relationship के ओपर positive influence आए, जैसे कितना time लग सकता है इस इसनान को, let's see, okay, next full moon, तो that means कि it is going to be close, एक महीना है maximum, अगर हम बात करें, लेकिन कुशिश करो कि आप obsessed नहीं करो, इस इसनान को लेकर, relax करो, आपका person obsessed कर रहा है, मुझा लग रहा है कि to be honest, जब ये obsessive behavior में है right now, finances को लेकर, career को लेकर, अपनी inner difficulties को लेकर, मुझे लगता है कि उतना ज़्यादा इसके love life में, जो है influence रहेगा, negativity का, इसके अपनी situation की वज़ा से, जैसे ही इसको let go करेगा, stress को relax करेगा, आपको stress नहीं लेगा, आपके relationship पे इसका positive असर आएगा, so definitely इस person के अपर आप trust कर सते हो that way, लेकिन अभी कि ये खुद अपने अपर rely नहीं कर रहे हैं, तो आपको चाहिए कि आप इसे थोड़ा धील दो, जब ये खुद solid, stable हो जाएगा, तो आप इसके उपर जादा अच्छे से trust कर सकोगे, इस relationship के उपर solely, you know, rely कर सकोगे, so yeah, यह यह reading आप लों के अगर आपको help किया हो, guide किया हो, तो like sure, subscribe zero करो, और अगर आपको personal readings चाहिए, check the description box for that, अगर, March के महिने के लिए affirmations चाहिए, तो check the description box for that as well, so yeah, तो आपको आपको personal readings चाहिए, take care and bye!